अमित शाह बोले आज आदी के बाद आतंगवाद पर सबसे करार अपलाहार हमारा भाजपा के राष्ट्री अध्यक्ष अमित शाह ने कहा कि उड़ी हमले के बाद सर्जिकल स्ट्राइक और पुलवामा के बाद एर स्ट्राइक से यह साबित हुता है कि यह 2004 से 2014 वाली सरकार नहीं 2014 से 2019 वाली सरकार है अब पाकिस्तान को फैसला लेना है कि वो क्या करना चाहेगा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान को जवाब देते हुए शाह ने कहा कि पुलवामा के हमले की निंदा करने के लिए उन्हें कौन सा सबूत चाहिए यह बात भाजपा अध्यक्ष शाह ने इंडिया टुडी कॉनक्लेव के 18 वे संस करन कारेक्रम में सवालों के जवाब में कही बीजेपी अध्यक्ष शाह ने कहा कि देश की जनता पूछना चाहती है कि 26-11 हमले का जवाब क्यों नहीं दिया गया हमने आतंगवाद के कठोरता से डील किया है देश की जनता चाहती है क्योंकि उनको जवाब दिया जाए ताकि वे दुबारा ऐसा करने की न सोचे यूपी के महा गटबंधन पर अमित शाह ने बताया कि यूपी के चुनाव में कॉंग्रेस सपा का गटबंधन हुए लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिला माया वती अखिलेश यादव के स अधाने पर अमित शाह ने कहा कि गटबंधन से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला हमें चुनाव बहुत बारीकी से लड़ना आ पड़ेगा